स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश में। नमस्कार, आपके साथ में हूं अंकुश वाजपेयी। आप देख रहे हैं चुनाव चक्र। साल 2018 के विधानसभा चुनाव में विपक्ष से ज्यादा अपने ही BJP के लिए सिरदर्द बने हैं। टिकट की आस लगाए बैठे नेताओं की जब उम्मीदें टूटी तो कई BJP नेता, पूर्व विधायकों ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नामांकन दाखिल कर चुनावी मैदान में ताल ठोकी। Congress का भी यही हाल है और यही वजह है चुनावी मैदान में दोनों ही दलों को अब दूसरे दलों से ज्यादा अपनों की चिंता सता रही है। जहां तक BJP की बात है, BJP ने डैमेज कंट्रोल पर रणनीति बनाना शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट देखिए। 2018 के विधानसभा चुनाव में विपक्ष से ज्यादा अपने ही BJP के लिए सिरदर्द बने हैं। टिकट की आस लगाए बैठे नेताओं की जब उम्मीद टूटी तो कई BJP नेता, पूर्व विधायकों ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नामांकन दाखिल कर चुनावी मैदान में ताल ठोक दी और यही वजह है चुनावी मैदान में BJP को अब दूसरे दलों से ज्यादा अपनों की चिंता सता रही है। BJP के तमाम दिग्गज अब भाजपा का दामन छोड़कर निर्दलीय मैदान में हैं। पूर्व विधायक जितेंद्र डागा हों, ग्वालियर की पूर्व महापौर समीक्षा गुप्ता हों, बैरसिया से पूर्व विधायक ब्रह्मानंद भी निर्दलीय मैदान में उतरे हैं। भाजपा के लिए कठिन माने जाने वाली भोपाल उत्तर विधानसभा सीट पर पूर्व मंत्री रसूल अहमद सिद्दीकी की बेटी फातिमा सिद्दीकी को टिकट देने से नाराज पूर्व पार्षद रविंद्र अवस्थी ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नामांकन जमा कर दिया है। टिकट कटने के बाद चार भाजपा विधायक कमल मर्सकोले, चंद्र सिंह सिसोदिया, नत्थन शाह और संगीता चारेल निर्दलीय के तौर पर अपना नामांकन दाखिल कर चुके हैं। वहीं BJP ने अब इन रूठों को मनाने की रणनीति तैयार करना शुरू कर दी है। डैमेज कंट्रोल के लिए BJP के तमाम दिग्गजों ने मंथन शुरू कर दिया है। BJP प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने कहा है, पार्टी छोड़कर गए सभी उनके अपने हैं, वे पार्टी के तपे तपाए नेता हैं और सही समय आने पर वे पार्टी का ही साथ देंगे।
चुनाव है, स्वाभाविक रूप से पूरे प्रदेश में प्रत्येक क्षेत्र में मांग है हमारे प्रत्याशियों की भी, कार्यकर्ताओं की भी कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री उनके क्षेत्र में आएं। देश के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं, बल्कि दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं, और इसलिए हर जगह लोगों के भीतर एक उत्साह का वातावरण है कि वो उनके बीच में आकर उनको संबोधित करेंगे।
हालांकि 15 सालों से सत्ता के सिंहासन से दूर Congress का हाल भी कुछ ठीक नहीं है। Congress में भी टिकट न मिलने से नाराज नेताओं ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में नामांकन भरा है। 2008 में भोपाल मध्य से Congress उम्मीदवार रहे नासिर इस्लाम ने निर्दलीय नामांकन जमा किया है। इसी तरह Congress नेता साजिद अली ने भी नामांकन जमा किया है। गोविंदपुरा से पार्षद गिरीश शर्मा को टिकट देने से नाराज रामबाबू शर्मा ने नामांकन जमा किया है।
Congress में समन्वय समिति हमारी बनी है, जिसके प्रमुख दिग्विजय सिंह लगातार सभी बागियों से जनसंपर्क में है और शीघ्र ही चौदह के पहले आपको बड़ी संख्या में जितने भी बागी Congress की विचारधारा वाले खड़े हुए हैं, सब अधिकृत प्रत्याशियों के समर्थन के अंदर अपने नाम वापसी करते मिलेंगे। Congress के अंदर बागियों की सूची जो है, निर्दलीय लड़ने वालों की सूची खत्म हो जाएगी।
अब की बार 200 पार का नारा लेकर चल रही BJP के लिए सत्ता के सिंहासन तक पहुँचने की राहें इतनी आसान नहीं रहने वाली। वहीं दूसरी तरफ 15 सालों का सत्ता का सूखा खत्म करने से पहले Congress के सामने अपनों को मनाने की चुनौती भी है। ऐसे में 14 तारीख तक तस्वीरें साफ हो जाएँगी। आखिर BJP बागी हुए कितने नेताओं को मनाने में कामयाब होती है और Congress कितने रूठे नेताओं की नाराजगी दूर कर पाती है। Desk report, DNN. इस बार अगर हम बात करें तो बागियों से मुकाबला कहीं ना कहीं काफ़ी टक्कर वाला रहने वाला है, अगर वे मानते नहीं हैं तो। अगर 2013 के चुनाव की हम बात करें प्रदेश में, तो ऐसी कई सीटें थीं जहां पर बागियों ने अपने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर उतरे थे और उन सीटों पर हार का मुंह देखना पड़ा था। इस लिहाज से भी देखा जाए तो 2018 में जो बागी नेता हुए हैं निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर उन्होंने नामांकन दाखिल किया। हालांकि 14 नवंबर नामांकन वापसी की आखिरी तिथि है और इन चार दिनों में क्या BJP डैमेज कंट्रोल की रणनीति पर जो काम कर रही है उसमें कितना सफल हो पाती है, कितने रूठों को मना पाती है, और वही हाल Congress का है। इस पर चर्चा करेंगे। तीन मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। BJP से हमारे साथ मिलन भार्गव जी जुड़े हैं, मीडिया पैनलिस्ट हैं। Congress से प्रवक्ता जुड़े हैं मृणाल पंत जी और खिलावन चंद्राकर जी वरिष्ठ पत्रकार हैं। तीनों का बहुत बहुत स्वागत है डीएनएन पर। चंद्राकर जी, मैं शुरुआत आपसे ही करूंगा। 2013 की मैं बात करूं तो उस वक्त भी देखने में आया था कि जो नेता बागी हुए थे पार्टी से निर्दलीय के तौर पर चुनावी मैदान में उतरे थे, उसका खामियाजा कहीं ना कहीं पार्टियों को भुगतना ही पड़ा था। इस बार हालात देखें तो BJP में ज्यादा बगावत के सुर उठते दिखाई दिए और निर्दलीय प्रत्याशियों के रूप में ज्यादा पर्चे दाखिल हुए हैं। अब डैमेज कंट्रोल की रणनीति के तहत जो काम करना BJP ने शुरू किया है वो कितना कारगर साबित होगा, और यही हाल Congress का भी है।
अंकुश, सबसे प्रथम बात यह है कि हम देखने देखने में इन दिनों आ रहा है, जो अभी तक के कल तक के नामांकन के अंतिम तिथि थी तब तक के BJP में बहुत ज़्यादा बागी प्रत्याशियों, बागी बागी होने के स्वर BJP में बहुत ज़्यादा सुनाई दे रहे हैं और बनिस्बत Congress में इस बार कम सुनाई दे रहा है। अभी मैं कुछ मित्रों से, पत्रकार मित्रों से चर्चा कर रहा था तो हम लोग चर्चा में निकल के सामने आया कि पहले BJP चूँकि केडर बेस्ड पार्टी है, बहुत अनुशासित पार्टी है, इसलिए पहले वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह परसेंट, सत्रह परसेंट, बीस परसेंट सीटों पर इस तरह के संकेत मिलते थे। लेकिन अब अब देखने में ये आ रहा है कि हर एक सीट के बाद दूसरे सीट में कोई ना कोई बागी प्रत्याशी के रूप में सामने आ गए हैं, जिसे मनाना बहुत बहुत ज़्यादा पसीना बढ़ाना पड़े, बहाना पड़ेगा BJP के नेताओं को डैमेज कंट्रोल के लिए। मैं मानता हूं कि यदि 200 के पार का सपना BJP देख रही है तो उसके लिए सबसे बड़ा जो तीन, अभी दो तीन दिन का जो वातावरण है, चौदह तारीख तक नाम वापसी की वो उसकी तिथि है, और मुझे लगता है कि इस बीच भाजपा के नेता जिस तरह से आज सुबह से मुख्यमंत्री स्वयं कुछ लोगों से बातचीत कर रहे थे, कुछ विधायकों से, विधायक के टिकट प्राप्त कर चुके लोगों से भी बातचीत की उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, और नरेंद्र सिंह तोमर स्वयं लगे हुए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
अलग अलग जो बड़े नेता हैं मैदानी स्तर पे, वो अपनी सीट पे जो निर्दलीय या किसी अन्य दल से लड़ने का प्रयास कर रहे हैं भाजपा के नेता, उनको मनाने की जैसे प्रयास कर रहे हैं। जैसे दमोह में उदाहरण आया है कि रामकिशन कुसमरिया पूर्व मंत्री ने फॉर्म भरा है, तो सुधा मलैया और जयंत मलैया दोनों पति पत्नी उसके उससे मिले, उनको मनाने का प्रयास किया।
जी।
इस तरह के वातावरण है और मुझे लगता है कि बहुत कुछ, चूँकि केडर बेस पार्टी मैं जानता हूँ, बहुत कुछ कंट्रोल BJP कर लेगी, ऐसा मेरा अनुमान है। दूसरी बात मैं कहना चाह रहा था कि Congress में जहाँ हम देखते थे पिछले कुछ वर्षों में चालीस से पैंतालीस प्रतिशत प्रतिशत सीटों पर इस तरह से बागियों के आ, का आक्रमण हो जाता था, वे चुनाव लड़ते थे, किसी दूसरे दल से चुनाव लड़ते थे या निर्दलीय होकर चुनाव लड़ते थे। लेकिन अब इस बार मैं देख रहा हूँ पंद्रह साल से लगातार सत्ता से दूर रहने के बाद इनमें कुछ समझ आई है मुझे लगता है, और इस तरह के बागियों की संख्या में कुछ कमी आई है। अब फिर भी फिर भी पंद्रह सोलह परसेंट बीस परसेंट सीटों पे अभी भी इनके बागी हैं और इनके बागियों को मनाने की जिम्मेदारी जो सबसे ज़्यादा संभाल रहे हैं वो हैं पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी, जो जो समन्वय समिति के अध्यक्ष भी हैं और मेरे अंदाज से लगभग तीन साढ़े तीन महीने से लगातार वो संगत में पंगत और इस तरह का कार्यक्रम करके जगह जगह गए हैं।
जी।
पैंतालीस सीटों का तो मेरे पास अनुमान है कि पैंतालीस सीट नहीं, पैंतालीस जिलों में पहुंचे हैं वो।
हम्म।
और इस तरह मान मनोबल पहले से ही, टिकट किसी को मिले चाहे मत मिले, पंजा हमारा छाप है, इस तरह का संदेश देके उसने प्रयास किया है, उसमें कंट्रोल कुछ हद तक हुए हैं। अंकुश।
मिलन जी, कैसे बागियों से निपटेंगे, कैसे मनाएंगे, कैसे डैमेज कंट्रोल होगा और कैसे 200 पार जाएगी पार्टी?
देखिए अंकुश जी, कोई भी हमारे यहाँ बागी नहीं है, सब नाराज़ हैं। जिनके भी टिकट कटते हैं, बहुत ही स्वाभाविक प्रक्रिया है, बहुत कष्ट होता है किसी का टिकट काटने में, लेकिन जब इस तरह की परिस्थितियां निर्मित होती है कि हमें प्रत्याशी का चयन करके बदलना भी पड़े और हटाना भी पड़े, तो बहुत ही ऐसा पल होता है जिसमें स्वाभाविक घटना है कि जिसका टिकट कटता है वो नाराज़ होता है।
ठीक।
और उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कई बार नाराज़गी में बहुत ज़्यादा मुझे बोलेंगे उत्साह के कारण भी कई बार नाराज़गी के कारण पर्चा दाखिल कर देते हैं, अपना नामांकन कर देते हैं, लेकिन देखने में आया है कि कई लोग मान जाते हैं। ऐसे हमारे वरिष्ठ नेतृत्व तो सबको मनाने में लगा हुआ है, निश्चित रूप से सबसे बातचीत चल रही है, सबकी नाराज़गी को दूर करके संगठन के काम में लगाया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी का झंडा उठा के सब लोग जो प्रत्याशी भाजपा के खड़े हुए हैं उनका साथ देकर भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनाएंगे।
हम्म। कई नेताओं को पहले ही मना लिया जाता है, गौर साहब इनका उदाहरण है एक तरह से।
देखिए, सबकी परिस्थिति है, मनाने और ना मनाने का ऐसा सवाल नहीं है, सब अपनी बात रखते हैं उचित फोरम पे।
हम्म।
कई बार बात कर तुरंत तुरंत
गौर साहब ने ऐसी बात रख दी थी कि पार्टी असमंजस में आ गई थी ना, दो दो सीटें हाथ से जाती दिखाई दे रही थी, हुजूर की भी थी।
देखिए, ये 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 ऐसी तरह की बातचीत नहीं है।
हम्म।
निर्णय में समय लगता है, मंथन होता है, कई बार लगता है कि प्रत्याशी को बदला जाए, कहीं दूसरी जगह से लड़ाया जाए। गौर साहब MadhyaPradesh के लीडर है, कोई एक सीट के लीडर नहीं है कि एक सीट के लिए लड़ाई लड़ना पड़े। MadhyaPradesh के पूर्व मुख्यमंत्री, उनका अपना वजूद है और भारतीय जनता पार्टी ने उनको एक मजदूर नेता से मुख्यमंत्री तक पहुंचाया, ये भी मत भूलिए आप। लेकिन कई बार ऐसी परिस्थितियां बनती है कि वरिष्ठ नेतृत्व को जब हटाते हैं या उनसे आग्रह करते हैं कि आप अब किसी और को अपना नेतृत्व सौंपिए, तो कष्ट होता है कई बार, और मनाने में भी समय लगता है, उनको उनको अपनाने में भी समय लगता है। इस बीच कई बार ऐसी परिस्थितियां निर्मित हो जाती है कि हमको लगता है कि ये बागी हो गए हैं, जबकि बागी ऐसे कोई बात नहीं है। अभी चौदह तारीख दूर है, चौदह तारीख नज़दीक आने दीजिए, यदि कोई रह जाएगा तो उसको बागी कहना निश्चित तौर पे ठीक रहेगा। अभी हमारे पास वक्त है, आंतरिक मामला है, हम लोग सब आपस में बैठ के, हमारे सब अपने लोग हैं, सबकी नाराज़गी दूर करके भारतीय जनता पार्टी के कार्य में लगाएंगे। और निश्चित रूप से कोई कैडर बेस्ड पार्टी का कार्यकर्ता, हार्डकोर कार्यकर्ता हमारे भाजपा का है तो हमारी बात मानेगा और विचार के साथ लड़ाई लड़ेगा।
मंजी, कैसे Congress अब मनाएगी जो निर्दलीय के तौर पर पर्चा दाखिल कर चुके हैं? Congress में भी हालांकि फहरिस्त ज़्यादा लंबी नहीं है BJP की अगर हम बात करें, लेकिन कहीं ना कहीं तो बागी हुए हैं नेता।
बहुत छोटी सी संख्या है अंकुश जी। पहले तो पिछले चुनाव में हमारा अनुभव ऐसा था कि भारतीय जनता पार्टी जिस परिस्थिति को इस बार विधानसभा चुनाव में फेस कर रही है, उस वैसी परिस्थिति Congress पार्टी में दिखाई देती थी, लेकिन इस बार गिनती के नाम है, करीब 15-20 नाम आए जहां थोड़ी बहुत असुविधा है। और जिस समय अपनी जब ये डिबेट चल रही है तब तक करीब 5-6 जगह स्थानों पर वार्तालाप हो चुका है, समन्वय स्थापित हो चुका है और केवल 12 सीटें अभी ऐसी बची है जहां पर हम थोड़ी बहुत असुविधा का सामना कर रहे हैं और जहां दो, अगले दो या तीन में विवाद पूर्ण तौर पे सुलझ जाएगा। लेकिन जो महत्वपूर्ण बात इस चुनाव में खड़ी हुई है वो ये खड़ी हुई है कि Congress और भारतीय जनता पार्टी में बड़ा अंतर आया है।
हम्म।
और निश्चित तौर पे जब दागी, दोषी, अपराधी और भ्रष्टाचारियों को भारतीय जनता पार्टी टिकट देगी तो जो उनका समर्पित कार्यकर्ता रहा है, जो ये वास्तव में माना करता था कि शायद भारतीय जनता पार्टी कोई अलग पार्टी है, तो विद्रोह के स्वर तो खुलकर सामने आएंगे ही ना।
तो इसलिए ये आश्चर्य की बात नहीं है कि तीन पूर्व मंत्री, दो पूर्व सांसद, सात पूर्व विधायक, एक निगम अध्यक्ष, भाजयुमो के प्रदेश अध्यक्ष, पार्टी के कोषाध्यक्ष और न जाने कितने ही पदाधिकारियों समेत प्रदेश की 110 विधानसभा सीटें ऐसी हैं जहाँ भारतीय जनता पार्टी के लोग बागी नामांकन दाखिल कर चुके हैं। और यकीन मानिए, इसमें से कई सारे लोग दूसरी पार्टियों का दामन साथ था, थाम चुके हैं।
हम्म।
ये चुनाव लड़ने वाले लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को पटखनी देने की तैयारी कर चुके हैं और ये साबित कर चुके हैं कि खुद उनके कार्यकर्ताओं का ही भारतीय जनता पार्टी में विश्वास नहीं बचा है। और तो और मुख्यमंत्री के साले साहब, अब वो कहावत तो हम सबने सुनी ही है, सारी खुदाई एक तरफ, अब मैं पूरा नहीं करना चाहूंगा।
हम्म।
तो जब मुख्यमंत्री जी अपने परिवार को ही विश्वास में नहीं ले पाए हैं तो ये मुख्यमंत्री जी पार्टी के तथाकथित परिवार के नेताओं पर तो विश्वास बिल्कुल ही नहीं रखते, अधिकार नहीं रखते। और भारतीय जनता पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ताओं ने ही सोच लिया है कि ये समय आ गया है कि अहंकार से भरी हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बदलना है।
नाराजगी तो उस वक्त भी होती है पंत जी जब आप पैराशूट से आए नेताओं को टिकट देते हैं, चुनावी मैदान में उतारते हैं, जबकि राहुल गांधी जी खुद कहकर गए थे भोपाल में कि पाँच से छः साल तक काम करना पड़ेगा पार्टी के लिए, लेकिन प्रत्याशियों के चयन में ये देखने को नहीं मिला है।
उनका आशय बिल्कुल भी ये नहीं था कि ऐसे लोगों को मौका नहीं दिया जाएगा जिन्होंने राजनीतिक सेवा नहीं की है। जिन लोगों को आप पैराशूट प्रत्याशी कह रहे हैं वो चुनाव जीते हुए लोग हैं, भले ही दूसरे राजनीतिक दलों में रहे हों, लेकिन इस लेकिन इस तरह के लोग नहीं हैं जिन्होंने कभी भी राजनीतिक स्तर पे काम नहीं किया।
नहीं, संजय मसानी संजय मसानी जी कहाँ चुनाव जीते हैं?
अब जहां तक संजय मसानी जी की बात है, जो वर्तमान विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के, इनके तो पिछले चुनाव का संचालन भी संजय मसानी जी ने किया था।
हम्म।
डेढ़ सौ गांवों के नाम वो इस तरह से उंगलियों पे गिना गए जिस तरह से शायद भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश का कोई नेता 25 नाम भी अपनी विधानसभा के नहीं गिना पाएगा। तो अपनी विधानसभा में जितना जीवंत संपर्क संजय मसानी जी ने लोगों से रखा है, भारतीय जनता पार्टी ने उसकी कद्र करने की जगह उनको लावारिस सा छोड़ दिया। जो लोग बुनियाद के पत्थर भारतीय जनता पार्टी के रहे थे, सरताज सिंह जी, बाबूलाल गौर जी, उनको अपमानित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। ताई सुमित्रा महाजन जी ने अपना जीवन लगा दिया। माया सिंह जी के परिवार ने तो भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में क्या-क्या त्याग और बलिदान दिए हैं। तो जितने वो लोग थे जिनके कारण आज भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में उस स्थिति में है जिसमें वो पंद्रह साल का सत्ता सुख भोग पाई है, उन सारे लोगों को मुख्यमंत्री जी ने सिर्फ इसलिए किनारे कर दिया कि इनके परिवार के लोग कहीं भविष्य में आगे जाकर उनके राजनीतिक प्रतिद्वंदी नहीं बन पाए।
हम्म।
अब कृष्णा गौर जी जैसा सौम्य चेहरा, वो केवल उनको इसलिए टिकट नहीं देना चाहते थे कि कृष्णा गौर जी पिछड़े वर्ग से आती हैं, वही जो मुख्यमंत्री जी का वर्ग है, कहीं भविष्य में मुख्यमंत्री जी के पद की दावेदार नहीं हो जाए। तो ऐसा अपनी ही पार्टी के छोटे कार्यकर्ताओं से अगर मुख्यमंत्री जी इस तरह का संशय रखेंगे, इतना डरेंगे, माया सिंह जी बड़े परिवार से आती हैं, महिला चेहरा है, इसलिए टिकट काटा गया कि कहीं आगे नहीं निकल जाएं।
तो ये इस अविश्वास के बाद कोई कारण नहीं बचा है कि मुश्किल से 40 सीटें भी भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में प्राप्त नहीं कर पाएगी।
मिलन जी,
अंकुश जी बहुत ज़्यादा अति में है मुझे लगता है पंत जी। कई बार हमारे प्रत्याशी और हमारे नेताओं में दिलचस्पी ज़्यादा रख रहे हैं, इसलिए आज Congress का ये हाल है कि आज कमलनाथ चालीस चालीस की बात कर रहे हैं, चालीस जिलों का दौरा ही कर लेते ना तो मैं मान लेता कि शायद कुछ पहुंच पाएंगे। भारतीय जनता पार्टी निरंतर काम करने वाली पार्टी है और प्रत्याशी को कार्यकर्ता से नेता बनाने वाली पार्टी है। मजदूरों को मुख्यमंत्री बनाया, छोटे से वार्ड अध्यक्ष को केंद्रीय मंत्री बनाया, ऐसे कार्यकर्ताओं की आधारित पार्टी है, ये परिवार वाली आरती पार्टी नहीं है कि साहब आप महाराजा के घर में पैदा हुए इसलिए ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे लोग आ जाते हैं, दिग्विजय सिंह जी के बेटे हैं इसलिए राजवर्धन सिंह आ जाए। राजवर्धन जी, राजवर्धन जी से ये पूछ लीजिए उन्होंने क्या काम किया Congress में, तो ये बता नहीं पाएंगे अभी उंगली पे भी कि उन्होंने क्या काम किया था कि विधायक बन गए। ये सब इस तरह की दिलचस्पी रखना हमारे प्रत्याशियों में ये बताता है कि इनके पास जमीन पे कार्यकर्ता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी जब तक सूची घोषित नहीं हो गई तब तक ये सूची का ही इंतजार करते रहे। कहाँ इनके कमलनाथ जी अगस्त में सूची घोषित कर रहे थे, तीन तीन चार चार बयान, तीन तीन चार चार बयान आए, तारीखें आई।
ये तो BJP ने भी किया है ना। आकाश विजयवर्गीय जी को आपने उतारा मैदान में इस बार,
प्रदेश कार्य समिति सदस्य पिछले सात साल से वो आकाश विजयवर्गीय जी।
हम्म, और उनको उषा ठाकुर जी की सीट बदल दी, उषा ठाकुर जी की सीट बदल दी, वो नाराज हो गई, स्थानीय कार्यकर्ता नाराज हो गए।
आप इंदौर में उनकी स्थिति मान लीजिए, मेरे साथ पिछले कार्यकाल में प्रदेश कार्य समिति के सदस्य थे हुई जी। मैं बोल रहा हूं नाराजगी अपनी जगह, लेकिन दिलचस्पी जिस प्रकार की Congress की देख रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पे ज्यादा रहा है, क्योंकि इनके पास ढूंढे से भी प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं।
हम्म,
कहां अगस्त से सूची कर रहे थे, आज सूची अभी तक हो पाई इनकी लास्ट लास्ट तक। ये ढूंढ ढूंढ के ला रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के कोई बागी हो जाए, नाराज हो जाए तो वो हमारा प्रत्याशी बन जाए।
उन्होंने तो एक रणनीति बनाई है, जाल बुन दिया है उन्होंने तो, सीएम को घेर लिया है, सीएम को घेर लिया है उन्होंने तो।
क्यों इनके पास नहीं है? क्यों कमलनाथ जी MadhyaPradesh का दौरा नहीं कर पाए? अंकुश जी इनसे पूछिए ना, कमलनाथ जी को ऐसी कौन सी तकलीफ है कि वो महाराजा के क्षेत्र में और अजय सिंह जी के क्षेत्र में और दिग्विजय सिंह जी के क्षेत्र में नहीं जा पाते?
हम्म,
क्यों वो दौरा नहीं कर पाए? एक दर्जन जिले बता दें यहाँ दौरे करके आए हो। ये बैठे बैठे हवाई जहाज से जिस प्रकार से भोपाल की राजनीति और छिंदवाड़ा की करते हैं और आयातित फोटो लाके MadhyaPradesh को बार बार अपमानित करते हैं, झूठे आरोप लगाकर एफआईआर खुद पे दर्ज करवाते हैं, तो ये दर्शाता है कि इनका ना मुद्दे हैं ना विचार है। हाँ, बहुत अभी Congress और भारतीय जनता पार्टी के अंतर की बात पंत जी कर रहे थे, निश्चित रूप से बहुत अंतर है Congress और भारतीय जनता पार्टी में। हम लोग केडर बेस हैं, लेकिन इनके पास ना केडर है ना बेस है, क्योंकि ये जितनी बार आजादी के बाद से जितने ज्यादा शगुफे छोड़ सकते थे, जितने नारे दे सकते थे चुनावी, वो सब फेल हो गए, आज पूरे देश में नहीं बचे हैं। इसलिए MadhyaPradesh में झूठ और कल्पित राजनीति करके ये दोबारा सत्ता में आना चाहते हैं, जो जनता अस्वीकार करेगी।
चलिए,
आप देखना परिणाम बताएंगे कि इनके पास कार्यकर्ता नहीं है।
हम्म,
कार्यकर्ता होते तो निश्चित रूप से चुनाव लड़ते, ये सूची अगस्त में घोषित कर देते, इतना इंतजार नहीं करते। कमलनाथ जी MadhyaPradesh का दौरा नहीं कर पा रहे, क्या MadhyaPradesh में सरकार बनाएंगे साहब?
चलिए, ये तो देखने वाली बात होगी मिलन जी। बहरहाल एक छोटे से ब्रेक का वक्त हो चला है, ब्रेक पर से लौटेंगे तो और भी कई सवाल हैं जिनके जवाब तलाशेंगे। देखते रहिए DNN.
और ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी खास पेशकश लगातार जारी है। तीनों मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। चंद्राकर जी, जिस तरह से देखने में आया कि अरुण यादव जी जब बुधनी से उनका नाम घोषित हुआ तो सीएम शिवराज कहते नजर आए कि उनके साथ अन्याय हुआ है, दो बार अन्याय हुआ है। एक बार तो उन्हें प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटा दिया गया था और अब उन्हें बुधनी से मेरे सामने खड़ा किया गया है। लेकिन अगर BJP की हम बात करें तो BJP में भी कई ऐसे नेता हैं, कहा जा सकता है कि उनके साथ भी अन्याय ही हुआ है। उषा ठाकुर जी का मैं जिक्र कर चुका हूँ, सरताज सिंह जी, उन्हें कोई मनाने तक नहीं गया, आखिरकार Congress में शामिल हुए, होशंगाबाद से पर्चा उन्होंने दाखिल किया, और भी फहरिस्त काफ़ी लंबी है। तो अब जब BJP ये जानती है कि खुद के घर में ही कई नेता नाराज चल रहे हैं, कई निर्दलीय के तौर पर उतर चुके हैं, कई पार्टी बदल चुके हैं, तो फिर ये नारा किस पर सटीक बैठता है ये बात?
देखिए, ये सब राजनीतिक शगुफे हैं। मैं समझता हूँ कि चूँकि अपने उनके क्षेत्र के मुख्यमंत्री के क्षेत्र की बात थी, इसलिए उनने इस तरह की बातें कही। लेकिन मूल बात यह है कि पूरी रणनीति के तहत Congress ने, मुझे लगता है कि अरुण यादव को वहाँ भेजा है। पहले हम पिछले तीन चुनाव को देख लें, जब मुख्यमंत्री ने पहला उपचुनाव लड़ा 2006 में, तो उनके सामने बहुत कमज़ोर कैंडिडेट दिया गया था, बहुत सोच विचार के कैंडिडेट नहीं उतारे थे Congress वाले, ऐसा मुझे लगता है। दूसरी बार जब 2008 में चुनाव हुआ तो महेश राजपूत जैसे स्थानीय आदमी को उतारा गया, जिनका बहुत ज़्यादा राजनीतिक वजूद नहीं था। और तीसरी बार पुनः चुनाव लड़े तो अंतिम दिनों में, जिस दिन फॉर्म भरना था, बी फॉर्म देना था, फॉर्म के अंतिम दिन में महेंद्र सिंह चौहान को भेज दिया गया, जो नरेला से साल भर से डेढ़ साल से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे।
जी।
तो मुझे लगता है कि इस बार, पिछले तीन बार कोई चुनौती उनके सामने पेश नहीं कर पाई Congress, तो इस बार एक चुनौती पेश करने के लायक कैंडिडेट को सामने रखा गया है और ये सब मुझे लगता है कि Congress की रणनीति का एक हिस्सा है।
हम्म।
और दूसरी बात, मैं महत्वपूर्ण बात जो कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि जहाँ तक भाजपा का सवाल है तो निश्चित रूप से मैंने जब पहले ही कहा था कि हर दूसरे, हर पहले दूसरे विधानसभा के बाद जो कोई ना कोई जो है अभी नाराज़ हैं, या जिस जैसे मिलन भाई कह रहे थे कि अभी बागी नहीं हुए वो नाराज़ है, उन्हें मना लिया जाएगा, तो मैं समझता हूँ नाराज़ हैं।
हम्म।
तो इस नाराज़गी के मूल कारण जो है वो उस पर जाना चाहिए भाजपा को। और जो ज़मीनी स्तर के कार्यकर्ता हैं, जो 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 लोगों को घरों से बाहर निकालते हैं, जो पार्टी मुख्यालय से या जिला मुख्यालय से जो निर्देश जारी होते हैं उनका पालन करवाते हैं मैदान में, ऐसे कार्यकर्ताओं में नाराज़गी है।
ठीक।
और इसी नाराज़गी को भुनाने के लिए कुछ ऐसे लोग आ गए हैं सामने जो किसी न किसी तरह से पार्टी में अपनी उपेक्षा को इस समय भुनाना चाहते हैं ताकि हमारे पास आए कोई हमको मनाए तो हम मुख्य धारा में फिर से जुड़ के काम करने लगे, ऐसा मुझे लगता है।
चलिए मेरा जी, जिस तरह से Congress आरोप लगाती आ रही है, अभी भी पंत जी ने जिक्र किया कि सीएम शिवराज चाहते हैं कि उनके आसपास भी कोई न भटके। कृष्णा जी को टिकट देने में जो माथा पच्ची चली, जो दौर शुरू हुआ, वो इसीलिए हुआ कि कहीं ऐसा ना हो भविष्य में सीएम पद की दावेदारी वे ठोक दें। ऐसे में Congress पहले भी कई आरोप लगा चुकी है कि सीएम ने विजयवर्गीय जी को साइडलाइन किया हुआ है, उमा भारती जी को साइडलाइन किया हुआ है, वो अकेले दम पर चलना चाहते हैं, गौर साहब को उन्होंने मंत्री पद छीन लिया है, टिकट के भी लाले पड़ गए थे। तो क्या वाकई में ऐसा है क्या?
देखिए, सब झूठ के आरोप से जड़ी हुई पार्टी है। झूठ दिन सुबह उठते हैं, झूठ रात में सोते हैं, झूठ। Congress के नेताओं का ये हाल है। हमारे नेताओं को टिकट कब देना है, किसको देना है, ये हम तय करेंगे कि Congress पार्टी। लेकिन Congress पार्टी चाहती है कि हमारे नेताओं में आपसी मतभेद पैदा हो, मनभेद पैदा हो, जो कि कभी हो नहीं सकता। हमारा हार्डकोर कार्यकर्ता कभी इस तरह के पार्टी बगावत नहीं करेगा। लेकिन ये चाहते हैं कि चूंकि ये इनके पास लोग नहीं है ना, कभी झोली फैला के समाजवादी पार्टी की तरफ देखते हैं, कभी झोली फैला के बहुजन समाज पार्टी की तरफ देखते हैं, कभी झोली फैला के जयस की तरफ देखते हैं।
सरताज सिंह जी ने किया ना, लेकिन
जो संगठन अभी कहीं ना कहीं बना है उसके नेता को आयातित करके चुनाव लड़ाते हैं, तो ये झलकाता है कि इनके पास नेता ही नहीं बचे हैं। ये दूसरी पार्टियों से गठबंधन करके MadhyaPradesh में जो वापसी करने का सपना देख रहे हैं वो कतई पूरा नहीं होगा, क्योंकि इनका कार्यकर्ता ही नहीं बचे हैं।
ठीक, चल
ये पंत जी से एक सवाल जरूर पूछेगा आप अंकुश जी, क्यों कमलनाथ जी आज 50 जिलों का दौरा नहीं कर पाए? क्या उनके पास समय कम है या उनके पास उनके नेता घुसने नहीं देते हैं? आखिर कौन से वो कारण है कि इनके छत्रप उनको घुसने नहीं देते हैं? क्यों सपना देख, किस कैसा सपना देख रहे हैं मध्य प्रदेश सरकार बनाने का, किस आधार पर देख रहे हैं, कौन सा आधार है?
चलिए
जब कार्यकर्ता नहीं, जिलों का दौरा नहीं, तो किस आधार पर ये मध्य प्रदेश सरकार बनाएंगे?
जी पंत जी, पंत जी देखिए, मिलन जी कह रहे हैं कि आपके पास टिकट के चेहरे की जहां तक बात है वो ही नहीं है, कार्यकर्ता ही नहीं है। लेकिन सवाल ये भी उठता है कि फिर भोपाल में देखने में आया, मध्य विधानसभा सीट की मैं बात करूं तो यहां पर जब मसूद साहब को टिकट मिला तो फिर दो नेताओं के समर्थक यहां पर पहुंचे। ऐसी कई और सीटें हैं जहां पर विरोध के स्वर भी देखने को मिले। BJP को BJP को ऐसा क्यों लगता है कि Congress के पास प्रत्याशियों की कमी है, कार्यकर्ताओं की कमी है?
ओवैसी टिकट दिलवा रहे हैं अंकुश जी।
देखिए, जो परिस्थिति भारतीय जनता पार्टी और उनके मुख्यमंत्री फेस कर रहे हैं वो तो पूरा प्रदेश जानता है। हमारे नेताओं ने दौरा कहाँ किया कहाँ नहीं किया, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने जहाँ दौरा किया वहाँ उनको या तो काले झंडे दिखाए गए या फिर चप्पलें फेंकी गई। हालत यहाँ तक हो गई कि महिलाएं सभा में जाती थी तो काले कपड़े पहनकर जो आता था और काले सलवार सूट पहनकर आते थे तो वो कपड़े महिलाओं को उतारने के लिए वापस घर भेज
आरोप Congress पे लगाते रहे फिर।
गलत बात, नहीं नहीं नहीं, गलत बात, गलत बात, ये मत बोलिए पंत जी, गलत बात।
दिया जाता था। अपमानित करने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी ने की।
ठीक,
इतना काले रंग से डर गई भारतीय जनता पार्टी। और दूसरी बात यह है कि अगर दूसरी बात दूसरी बात अगर भारतीय
काले रंग के झंडे तो Congress के नेताओं को भी दिखाए गए।
काली दृष्टि है ना।
जनता पार्टी के पास चिंता होती तो 35 करोड़ रुपए जिसने बैंकों का विलफुल डिफॉल्टर है, ऐसे चूंकि वो केवल पटवा जी के पुत्र हैं उनको टिकट दे दिया।
हम्म
बत्तीस आपराधिक मुकदमे हैं हत्या के प्रयास सहित, प्रहलाद जी के बड़े भाई हैं, ऐसे जालम सिंह जी को टिकट दे दिया। आकाश विजयवर्गीय जी चूंकि बड़े नेता के पुत्र हैं इसलिए उनको टिकट दे दिया। तो ये परिवारवाद तो वास्तव में भारतीय जनता पार्टी के समर्पित कार्यकर्ताओं के हक को पांव तले रौंदते हुए भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
ये तो Congress में भी है पंत जी, नहीं ये तो Congress में भी देखने को मिला है ना।
हमने कहाँ कभी इंकार किया है, हम तो देते रहे हैं, हमारे यहाँ परंपरा है।
हम्म, फिर वो जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं का क्या होगा?
उसका विरोध तो उसका विरोध तो भारतीय जनता पार्टी करती रही है।
पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी उसी सीट पर वंशवाद चलता रहेगा।
भाई ये विरोध करना छोड़ें, झूठ कहना छोड़ें और देना चाहें तो दें, हमने हमें कहाँ इससे इंकार रहा है कभी भी।
चलिए, हम्म हम्म,
हकीकत यह है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ही प्रदेश की जनता की उस भावना के साथ खड़े हो गए हैं जिसमें यह तय कर लिया है कि 15 साल की वादा खिलाफी और नाइंसाफी के खिलाफ इस बार पूरा प्रदेश एकमत होकर परिवर्तन के लिए मतदान करेगा, Congress पार्टी की सरकार बनाएगा।
चलिए, बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। डैमेज कंट्रोल की रणनीति के तहत BJP ने काम करना शुरू कर दिया है और ये देखने वाली बात होगी कि दोनों ही पार्टी जो बागी नेता हैं निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनावी मैदान में ताल ठोकने को तैयार हैं। 14 नवंबर तक नामांकन वापसी की जो प्रक्रिया की अंतिम तिथि है, तो कौन से बागी प्रत्याशी पार्टी में वापस आते हैं, पार्टी उन्हें किस तरह से मनाएगी, इस पर भी हमारी निगाहें बनी हैं। चलिए फिलहाल हमारी खास पेशकश चुनाव चक्र में इतना ही। डीएनएन पर खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।